सीन स्टार्ट होता है मिस्टी माउंटेन से। मिस्टी माउंटेन जो चांदनी की रोशनी में जगमगा रहा था, ऊपर से फायरफ्लाइज उसकी ब्यूटी को और बिखेर रहे थे, एक फेरी टेल जैसा एहसास दिला रहे थे। उसी मिस्टी माउंटेन में इंसान जियो की मदद पाने के लिए पहुंच गए थे, अपने आप को हील कराने के लिए पहुंच गए थे और वो हील होते भी हैं। जियो की लाइफ ऑफ एसेंस के कुछ बूंदों से अपने आप को वो डिटॉक्सिफाई कर लेते हैं। सर उठाते बीमारी को वो जड़ से ही खत्म कर देते हैं। पर इंसान तो इंसान ही है, लालच को वो भला कैसे छोड़ सकते हैं। जियो की लाइफ ऑफ एसेंस के कुछ बूंदे सिर्फ हील ही नहीं कर रहा था, वो तो सुपर ह्यूमन के कैप्टन बेंसन को स्ट्रॉन्गर भी बना रहा था। स्पिरिचुअल एनर्जी से उसको भर रहा था और उसका स्पिरिचुअल एनर्जी इतना बढ़ गया था कि वो ब्रेक थ्रू होने ही वाला था। बस और थोड़े लाइफ ऑफ एसेंस के कुछ बूंदे ही उसे चाहिए था। लालच के मारे बेंसन और एक डील करने लगता है। लाइफ ऑफ एसेंस के कुछ बूंदों के बदले ट्रेजर्स देने की बात करने लगता है। जहाँ जियू इंसानों की लालच को समझ गया था, वहीं डिवाइन फ्लावर बेंसन को डराने लगती है। अगर तुम्हें और लाइफ ऑफ एसेंस की कुछ बूंदे चाहिए तो तुम्हें ब्लड पैक्ट साइन करना होगा बोल के वो सुपर ह्यूमन के कैप्टन बेंसन को समझाने लगती है। ब्लड पैक्ट एक ऐसा स्किल था जो बस जियू और कुछ वैम्पायर्स के पास ही मौजूद था, जिससे होस्ट अपने मास्टर का कहा हमेशा मानता था। अगर सुपर ह्यूमन का कैप्टन बेंसन ये पैक्ट साइन कर ले तो वो मिस्टी माउंटेन का वफादार बन जाएगा, जियू का हर एक बात मानेगा और इंसान और इंसानों की दुनिया से उसका नाता ही टूट जाएगा। ये वही पैक्ट था जो किंग जाओ ने जियू के साथ साइन किया था और अब वो मिस्टी माउंटेन का एक हिस्सा बन गया है। दूसरा पैक्ट ब्राह्मण रिलीजन का साइंटिस्ट ने किया था और अब वो जियू की जासूसी करने के लिए, इंटेलिजेंस गैदर करने के लिए अपने टेन नेशन अलायंस पे लौट गई है। अगर मुझे इंसानों का दुश्मन नहीं बनना पड़ेगा तो मैं पैक्ट साइन करने के लिए तैयार हूँ बोल के सुपर ह्यूमंस का कैप्टन पैक्ट साइन करने के लिए तैयार हो जाता है। जहाँ पैक्ट साइन करते ही सुपर ह्यूमंस के कैप्टन के बॉडी पे मिस्टी माउंटेन का एक सील बन जाता है। वहीं सुपर ह्यूमंस के कैप्टन को डील के मुताबिक लाइफ ऑफ एसेंस के और तीन बूंदे मिल जाती है। अब सुपर ह्यूमंस का कैप्टन बहुत खुश था और खुशी खुशी वो मिस्टी माउंटेन से चला गया था। सुपर ह्यूमन का कैप्टन मिस्टी माउंटेन से जाते ही डिवाइन फ्लावर जियो को एक बात पूछने लगती है। डिवाइन फ्लावर पूछती है कि जियो इंसानों का मदद क्यों कर रहा है, इंसान तो मतलबी होते हैं और ये इंसान उनमें से अलग नहीं है। जिसपे जियो डिवाइन फ्लावर को समझाने लगता है। जियो बताता है कि लाइफ ऑफ एसेंस के कुछ बूंदे पाके सुपर ह्यूमन का कैप्टन बस हील नहीं हुआ था, वो स्ट्रॉन्गर भी बन गया था और ऐसे स्ट्रॉन्गर बॉडी के साथ जब वो अपने किंगडम में लौटेगा तब वो सबके अटेंशन का सेंटर बन जाएगा और थोड़े बहुत रिसर्च से इंसानों को पता चल ही जाएगा कि उसके स्ट्रॉन्गर बनने के पीछे मिस्टी माउंटेन ही है, जियो द डिमोनिक ट्री ही है। इससे सुपर ह्यूमन के कैप्टन और उसके नेशन के बीच, उसके गवर्नमेंट के बीच शक पैदा होगा और वही शक सुपर ह्यूमन के कैप्टन को इंसानों से दूर कर देगा और मिस्टी माउंटेन के करीब ले आएगा। मतलब मिस्टी माउंटेन को ये फायदा ही देगा। जियो के ऐसे शतरंज के चालों को देख, उसके कुटिलताओं को देख थोड़ी देर के लिए डिवाइन फ्लावर भी सोच में पड़ जाती है कि कहीं जियो इंसान तो नहीं है। वहीं पे जियो अपनी एक स्ट्रॉन्गर आर्मी बनाने की सोच रहा था। जल्दी से जल्दी वो अपनी बीस्ट आर्मी को डेवलप करना चाहता था। उसे अच्छी तरीके से पता था कि जल्दी ही डार्कनेस उभरने वाला है और उभरते ही वो चारों तरफ क्यामत फैलाने वाला है और उससे लड़ने के लिए जियो को हर दिशाओं से मदद की जरूरत था, अलायंस की जरूरत था।
मिस्टी माउंटेन में अब बहुत सारे स्पिरिचुअल स्टोन्स आ गए थे। फायर और थंडर स्पिरिचुअल स्टोन्स का भंडार बन गए थे। थंडर स्पिरिचुअल स्टोन्स की गैदरिंग से वहाँ एक थंडर स्पिरिचुअल ग्रास भी उग गया था, पर उसका क्या करना है अभी के लिए जियो नहीं सोचने वाला था। अभी के लिए जियो कुछ थंडर स्पिरिचुअल स्टोन्स को अपने थंडर एलिमेंटल बीस्ट को दे देता है और ऐसे अनोखे गिफ्ट पाके हनीपोट बैजर जैसे बीस्ट बहुत खुश हो जाते हैं। फिर जियो डिवाइन फ्लावर को अल्टर का काम सौंप देता है। अगर कोई इंसान आए तो उनसे सक्सेसफुली डील करने को डिवाइन फ्लावर को जियो परमिशन दे देता है और खुद जियो दूसरे स्पिरिचुअल स्टोन्स को ऑब्जर्व करने लगता है, अपना कल्टीवेशन शुरू कर देता है, अपने फोर्थ ट्रांसेंड ऑर्डर में पहुंचने का सफर वो शुरू कर देता है। क्योंकि जियो अब इनएक्टिव हो गया था, थोड़ी देर के लिए हिल डुल नहीं सकता था, तब जियो के पीछे मिस्टी माउंटेन का कमांड नाइन टेल फॉक्स लेती है और सबसे पहला काम वो डीमनिक बुल को देती है। डीमनिक बुल को नाइन टेल फॉक्स कमांड देती है कि वाइवन के क्रैक्ड एग को वो एंशिएंट एलिगेटर को दे दे। अगर successfully ancient emperor alligator wyvern के एग के साथ फ्यूज हो पाए तो मिस्टी माउंटेन के लिए वो बहुत बड़ा फायदा होगा, जिससे बस एंशिएंट एम्परर एलिगेटर ही नहीं जियो भी बहुत खुश होगा। जब डीमनिक बुल वाइवन का एग लेके लेक के पास पहुंच के एंशिएंट एम्परर एलिगेटर को बुलाता है, तब एंशिएंट एम्परर एलिगेटर को देख के डीमनिक बुल शॉक में पड़ जाता है। एंशिएंट एम्परर एलिगेटर अब जाइगेंटिक बन गया था, एक गॉडजिला की तरह लगने लगा था। अब जब वो वाइवन के एग को ऑब्जर्व करने वाला था तो पता नहीं इवोल्यूशन पाक की वो कैसे दिखने वाला था। जैसे ही एंशिएंट एम्परर एलिगेटर वाइवन के एग को ऑब्जर्व करता है, चारों तरफ बिजली कड़कने लगती है और एंशिएंट एम्परर एलिगेटर थोड़ी देर के लिए इनएक्टिव हो जाता है, कल्टीवेशन स्टेज में चला जाता है। क्योंकि मिस्टी माउंटेन के दो पावरफुल बीस्ट कल्टीवेशन कर रहे थे तो मिस्टी माउंटेन की डिफेंस का जिम्मा नाइन टेल फॉक्स और डीमनिक बुल ले लिए थे। पर जल्दी ही एंशिएंट एम्परर एलिगेटर इवॉल्व हो जाता है, वाइवन के एग में अपने आप को फ्यूज कर लेता है। अब ancient emperor alligator legendary rock dragon बन गया था। वैसे साइज में तो वो इतना बड़ा नहीं बना था, पर स्ट्रेंथ में वो इतना पावरफुल बन गया था कि उसका एक ही फायरबॉल एक बड़े से लेक को सुखा दिया था, पथरीले जमीन को पिघला दिया था। अब बस जियो का ब्रेक थ्रू बाकी था और वो इतनी जल्दी नहीं होने वाला था। Ancient emperor alligator, demonic bull और नाइन टेल फॉक्स बातचीत कर ही रहे थे कि उनको एक ऑरा महसूस होता है, एक जानी पहचानी सी ऑरा जिससे वो कई दिनों से नहीं मिले थे। इंस्पेक्शन करने के लिए जब डिमोनिक बुल और नाइन टेल फॉक्स वहां जाते हैं तो अल्टर के पास वो कई सारे इंसानों को पाते हैं। वो इंसान, वो सुपर ह्यूमंस वहां अपने आप को क्योर करने के लिए आए थे, हील करने के लिए आए थे। उन्हीं सुपर ह्यूमंस में डिमोनिक बुल और नाइन टेल फॉक्स को साओलिंग दिखती है और उसे देखते ही उनकी पुरानी यादें ताजा होने लगती है, भूली हुई बॉन्ड फिर से फ्रेश होने लगती है। इसलिए अल्टर से जैसे ही दूसरे सुपर ह्यूमंस जाते हैं, विंड वुल्फ और नाइन टेल फॉक्स साओलिंग के पास पहुंच जाते हैं, उससे मस्ती करने लगते हैं, अपना अपनापन दिखाने लगते हैं। क्यान किन और कुछ नए बीस्ट साओलिंग को नहीं पहचानते थे, कम से कम वो उसकी इंसानी बॉडी को तो नहीं देखे थे, इसलिए पैंडा उन सबको साओलिंग से इंट्रोड्यूस कराता है। ये जियो की असली बेटी है बोल के सबको बताने लगता है। वहीं पे लैंगफैंग भी था जो कि बहुत उखड़ा उखड़ा दिख रहा था, शायद वो अपने एक्चुअल फैमिली को, अपनी बहन को मिस कर रहा था। पर उसको खुश करने के लिए साओलिंग अपने साथ एक गिफ्ट लेके आई थी, उसकी बहन को मिस्टी माउंटेन में वो लेके आई थी। ऐसे गुने सुन के लैंगफैंग कैसे रुक सकता था, इसलिए बिना रुके वो तुरंत अपनी बहन के पास भागता है, मिस्टी माउंटेन के बाउंड्री के पास जाने लगता है।
वहीं स्नोई लेपर्ड डिवाइन फ्लावर को एक सवाल पूछने लगता है। सवाल कि उन्होंने फेडरेशन के सुपर ह्यूमंस के कैप्टन को जोंग मैंग को हील क्यों किया है, उसके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन क्यों किया है, जिसपे डिवाइन फ्लावर स्नोई लेपर्ड को समझाने लगती है। यहाँ हमें पता चलता है कि जोंग मैंग लालची नहीं था, ना ही कॉन्ट्रैक्ट को वो आगे से मांगा था। उसके जैसे इंसान दुनिया में बहुत कम मिलते हैं जो कि अपने बारे में नहीं बल्कि अपनी खुददारी को सबसे आगे रखते हैं। वैसे उसको टीम करना तो बहुत मुश्किल होगा, पर अगर वो एक बार टीम हो गया तो मिस्टी माउंटेन को वो अपना फैमिली मानने लगेगा, अपना जी जान मिस्टी माउंटेन को वो प्रोटेक्ट करने में लगा देगा। वहीं पे सावलिंग जीव के पास पहुंच चुकी थी और वो वहाँ खाली हाथ नहीं आई थी, जीव के लिए एक तोहफा भी लेके आई थी। एसेंस ऑफ थंडरबोल्ट की एक आर्टिफैक्ट लेके आई थी। एसेंस ऑफ थंडर एक ऐसा स्पिरिचुअल स्टोन था जो कि कई सारे थंडर स्पिरिचुअल स्टोन्स के कॉम्बिनेशन से बना था और जैसे ही वो जीव के अंदर समा जाता है, जीव के कल्टीवेशन को, जीव के स्पिरिचुअल पावर को और ज्यादा बढ़ा देता है। वैसे सावलिंग और भी कई सारे तोहफे लेके आई थी, अपने लेडी ड्रैकुला के साथ पिटारे भर भर के लाई थी। क्योंकि टाइम बहुत कम था और फेडरेशन की नजर उस पर गड़ा हुआ था, इसीलिए मिस्टी माउंटेन से वो जल्दी से जल्दी जाने लगती है। पर उसके जाने से पहले जीव उसे एक रिटर्न गिफ्ट देता है, एक प्रोटेक्शन का चार्म देता है। दूसरी तरफ हुआ किंगडम में हल्ला मचा हुआ था। जो जियो सोचा था वही हो रहा था। उनके सुपर ह्यूमन के कैप्टन को बेंसन को सब लोग शक की निगाहों से देख रहे थे। वो बार बार बता रहा था कि वो इंसानों को धोखा नहीं दिया है, पर उसकी बातों को कोई यकीन नहीं कर रहे थे क्योंकि वो मिस्टी माउंटेन से स्ट्रोंगर बन के आया था, इसलिए वो इंसानों का गुनहगार बन गया था।